बिसमिल्ला हिर्णाइटाहू इस लेसन में हम सीखेंगे कि AutoCarsival 3D में परफाइल को कैसे क्रियेट किया जाता है पिछले लेसन में हमने सीखा था कि alignment कैसे क्रियेट की जाती है लेकिन उसमें एक चीज बाकी रहागी थी कि अगर हम इस alignment को गोगल अर्थ के उपर देखना चाहते हैं कि यह हमारी alignment गोगल अर्थ के उपर किस जगा पे आ रही है तो उसके लिए आप यह output वाले टैब पे जाएं फिर publish to गोगल अर्थ पे जागे क्लिक करें आप कोई साथ भी नाम रखना चाहते हैं गोगल अर्थ पे अगर लेके जाना है तो अगर आप चाहते हैं कि मैं माडल से कुछ चीज़ें सेलेक्ट करना चाहता हूँ जो गोगल अर्थ के उपर जाके जाहर हो जाएं तो ऐसे no entity selected तो प्लस वाले साइन पे क्लिक करके तो हम अपनी alignment को गोगल अर्थ के उपर देखना चाहते हैं तो इसको select कर दें select करके right क्लिक करें और फिर next यह coordinate system चेक कर लें ओके next तो यह draft entity on ground इसके उपर क्लिक करें फिर next publish के उपर क्लिक करें यह हमें वो बोडरा के इसी नाम का पहले भी है इसको ओवराइट करना है ठीक ओवराइट कर दें और यह अभी view का अप्शन दे रहा है तो हम यह view को चेक करते हैं कि हमारी alignment गोगलर्स पर किस जगह पर आ रही है तो हमारी alignment अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक आ रही है तो इसी तरह आप अटो कार सिवल 3D से कोई और चीज भी लेके आना चाहते हैं मसलन स्टेशनिंग और कॉन्टूरेंग वगारा तो आप लेके आ सकते हैं अगे अगे अग इसी तरह अगर आप आटो कार सिवल 3D में इस गोगलर्स इमज या सर्फस को सिवल 3D में इम्पूर्ट करना चाहते हैं तो उसका भी सिंपल सा तरीका है कि ये पेज जो आपने ओपन किया हुआ है ये सारे का सारा पेज आटो कार सिवल 3D में आ जाएगा तो उसका तरीका बहुत सिंपल है इसमें यह इंसर्क वाले टाप पे जाएं और गोगल आर्थ पे जाके क्लिक करें यह गोगल आर्थ इमज सिर्फ इमज लेके आएगा सर्फस सिर्फ सर्फस लेके आएगा यह गोगल आर्थ इमज आना सर्फस दोनुन लेके आएगा तो इसको क्लिक करते हैं यह देखें यह यूज क्वाडिनेट सिस्टम को इंटर करता हूं तो यह देखें जो विंडो गोगल अर्थ में जो पेज खुलो हुआ था वे पेज इसके उपर आटोकार सिवल 3D में आ गया तो यह था इसता तरीका ते गोगल अर्थ में कैसे इंपोर्ट या export करते हैं अभी हम आपने अगले lesson की तरफ आते हैं कि profile को कैसे create किया जाता है तो home वाले tap पे जाके profile वाली option पर जाए create surface profile के उपर जाएं यह select surface PRX को add वले button पर क्लिक करें. तो यह इदर आगी है, तो इसके बाद, ड्रा इन प्रफाइल व्यू पे जाके क्लिक करें. तो यह जनरल पे बता रहाब अजने इदर आपको इसा भी नेम डे दे हैं. स्टेशन रेंज इदर से लेके अन तक, तक कॉब्के प्रफाइल व्यू हाइट आटोमेटिक उसने स्लेक्ट की हुई है या फिर आप मैनवल भी दे सकते हैं प्रफाइल डिस्प्ले अप्शन तो ये आपको डिस्प्ले के उपर जो है ये शो होगी तो डेटा बैंज बोटम आफ प्रफाइल व्यू ये बैंज के मतलक इन्शाला हम अगले लेस्ट में सीखेंगे कि बैंज किस तरह क्रियेट की जाए जाते हैं प्रफाइल हैच आप्शन कट फिल मल्टरी पराई बॉंटरी तो मैं इसको ऐसे छोड़ देता हूँ तो Create प्रफाइल व्यू के उपर जाके कलिक करें और Select प्रफाइल व्यू औरीजिन तो यहां पर मैंस को चाथा हूँ कि प्रफाइल करियेट हो जाए ये देखें ये प्रफाइल करियेट हो चुकी है तो इसको देखें जूम कारके ये स्टेशनिंग सारे 20-20 पे शोर हैं जिसको हम चेंज करते हैं और ये grid lining भी जो space है इन में वो गालबन 5-5 meter का है जिसको हम अभी चेंज करते हैं तो हमने इसके style को चेंज करना है तो इसके उपर जाके क्लिक करें राइट क्लिक करके edit profile view style पे उपर जाके क्लिक करें उसके बाद ये graph का बोडर है scale का scale हम यही रहने देते हैं उसके बाद grid पे क्लिक करें clip vertical grid ये picture में सामने show भी कर रहा है clip horizontal grid फिर title ये title graph view title जो भी आपने title का नाम देना है उसकी text की height और title का नाम उसके बाद horizontal access इसमें major tick detail तो ये देखें ये major tick detail है हर 20-20 meter के ओपर वो उसने station लिखे हुआ तो इसको मैं 25 कर देता हूँ और इंटर्वल की जगा भी मैं 25 करके apply करके check करता हूँ ये देखें ये इसने grip भी जो है वो existing ground की कारली हुई है और नीचे stationing stationing के label हम अभी change करते हैं बाद में और उसके बाद vertical access पे जाएं ये आप अगर interval पांच मीटर पे रखना है तो इसको उपर click करके इसको apply कर सकते हैं apply करके इसको ok करते हैं तो ये देखें उसने stationing 25-25 मीटर के की हुई है देखने ये क्या ये station तो बहर आ रहे हैं तो इसके लिए हम अपनी scale को change करते हैं इदर से इदर से आप direct scale को change कर सकते हैं ये पूरी के पूरी ड्राइंग को automatically उसी scale के साथ adjust कर देगा तो ये देखें अभी उसने अपनी scale के मताबद इसको adjust कर लिए तो अभी हम इसके ओपर design line लगाते हैं तो उसके लिए profile creation टूल में जाते हैं जिसमें वो बोड़ रहा है select view to create profile इसके ओपर मैंने profile को design कर रहे हैं कि इधर नाम दे दें design failure में भी आप design को set कर सकते हैं okay करें ये profile layout टूल की एक नई window open होगी है तो इसमें आप कर्व के setting कर सकते हैं जिसमें create curve की length fix कर सकते हैं के create curve और set curve ये इनकी length कितनी हो तो मैं इसको अपनी तरफ से दोनों का 3300 meter के कर लेका हम आप इसमें k value भी set कर सकते हैं कि आपको k value set करेंगे तो उसे हिसाब से वह curve की length automatically दे रहेगा तो मैं जो या इसको length देता हूँ set की और create की okay कर दें इसके बाद draw tangent with curve starting के point पे जाके click करें इसे तरह आप जिस तरह अपनी roll का design कर रों चाहते हैं उस तरह कर लें end वाले point को select करके right click कर दें अब यह देखें यह profile create हो चुकी है यह उसने यह profile create हो चुकी है आप चेक कर लें यह इदर length of vertical कर देख सिर्फ 17 मिटर बता रहा है तो लंथा वर्टिकल करफ इदर फे आप इड़िट कर सकते हैं वरिजंटल करफ की तरह यह इसमें आए और परफाइल करफ लंथ इदर आप मैनुल करफ लंथ इंटर कर सकते हैं करते हैं कि यह देखें यह चेंज हो चुकी है लेकिन यह ऊपर लंथा वर्टिकल करफ दोसुपचास विटर का हमें दखा रहा है तो इसी तरह हम आगे वाला भी चेक करते हैं सेहिया दोसुपचास और यह तीन सो और यह भी यह पाई सो इसमें यह वर्टिकल करफ की डिटेल और यह दिमेंशन लाइन यह ऊपर जाके तो यह डिस्टांस सही नहीं बता रही है तो इसको इसके संटर में लाने के लिए इसका उपर जाके क्लिक कारके राइट क्लिक कारके इड़ेट लेबर्ज में जाएं उसके बाद ये देखें किरियेस्ट कर्ब की अप्शन में जाएं और फिर इसके उपर डबल क्लिक करें ये एक नई विंडो अपन हो गई है जिसमें आपको जनरल बता रहा है और लेउट की आप्शन में जाएं तो ये देखें वोई चीज़ हमें इदर भी शो कर रहा है तो इसका सिंपली प्रीका है कि इसको एक बार फैलस करके फिर इसको प्रूप लेके आके इसको ओके कर दे ओके कर दे और अभी हम देखते हैं कि ये क्या करती है हमारे साथ तो इसी तरह सह कर्फ के उपर भी डबल क्लिक करके इसके उपर भी क्लिक करें और ये फैलस फिर इसको फ्रूप करदें तो ये देखें ये अपनी पोजिशन पर आगी है और ये देखें ये इसने डिमेंशन लाइन अभी जो है बिलकुल ठीक वो दे रहा है इसको इसको क्लोज करते हैं और इसी तरह अगर हम इसको एडिट करना चाहते हैं तो वहरी सिंपली है कि इसको इजी ली आप रमूव कर सकते हैं आप ये देखें मैंने इसको मूव किया तो ये आटोमाटिकली चेंज होके इसमें आपनी लकेशन आटोमाटिकली अपडेट कर दी ऐसे ही इसको मैं नीचे लेके आता हूं ये देखें इसमें आटोमाटिकली अपनी पोजिशन चेंज कर लेगा देखें इसमें आटोमाटिकली अपनी पोजिशन चेंज कर लेगा इसी तरह अगर मैं horizontal curve में भी कोई changing करता हूँ मैं SPIQ को move करता हूँ तो यह देखें इधर profile भी automatically update हो जगी है profile भी automatically update हो गई है अगले लेसन में इंशादल हम सीखेंगे के यह जो band detail है वो कैसे create की जाती है band detail का महानी है के इधर design, elevation NGL, station, super elevation data यह कैसे create की जाता है इस लेसन में इतना ही अरे सोरी यार एक चीज तो इसमें रहा गई अगर हम इसकी रपोर्ट देखना चाहते हैं NGL और PGL की रपोर्ट तो इसमें simply आप टूल बक्स पे जागे क्लिक करें अगर इधर से आना ही है तो यह हाँ पे टूल बक्स पड़ा हुए तो इसमें report manager के plus वाले sign पे क्लिक करें और फिर profile पे profile के ओपर जागे क्लिक करेंगे तो इसमें यह option आगई है increment station elevation difference report और यह report जो से भी आप report देखना चाहते हैं तो इधर से वो vertical curve report PVI station and curve report only PVI station तो इधर से आप report चेक कर सकते हैं मसाल के तोर पे मैं इस report को चेक करता हूँ इसके ओपर right click करें execute के ओपर जाके क्लिक करें उसके बाद यह देखें यह ओपर list of design profile यह ओपर design profile को show कर रहा है और नीचे list of existence profile surface तो यह नीचे वो बोल रहा है के regular interval यानी 0,25 just ऐसे horizontal tangent point के जो भी tangent point आते हैं इस पे मसाल के तोर पे horizontal curve का point आ जाता है उसके report तो मैं बोलता हूँ उसको रहने दो मुझे regular चाहिए इसी तरह vertical को भी मैं नहीं चाहता existing ground point नहीं तो मैं चाहता हूँ के regularly पचीस पचीस पे मुझे यह report दे तो save report to यह HTML इसका default होता है जिसको आप change करके excel में भी drag open कर सकते हैं तो excel को select करके save करें तो create report के उपर जाके click करें यह पहले का data था तो इसको मैं override कर देता हूँ यह देखें वो report को create कर रहा है तो जब तक वो report create करता है तो मैं वीडियो को pass करता हूँ तो यह देखें उसने यह profile elevation difference report यह उसने create कर दिया यह पीवी आई और यह आगे station लिखा हुआ है इस्टिंग नार्दिंग elevation existing और elevation design elevation difference यह उसने हमें report दे दिया जिसमें string नार्दिंग और NGL और PGL की उसने हमें report दे दिया तो इसको आप यहां से print कर सकते हैं तो इस lesson में इन्शाला इतना ही अगले lesson में हम सीखेंगे के bands कैसे create की जाते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप यहां पर जाके subscribe के बटन के उपर क्लिक कर सकते हैं जो भी मेरी अपडेट वीडियो होगी तो वो आपको show हो जाया करेगी तो subscribe के बटन पे क्लिक कर सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आया तो आप यहां से like वाले बटन के उपर क्लिक कर सकते हैं और अगर आप यूटूब वाले चैनल पे गोगल के विरिये से जाना चाहते हैं तो simply हुसाइन 1198 लिखके इंटर करें और ये देखें हुसाइन 1198 यूटूब तो इसके उपर आप क्लिक करके डिरेक्टरली मेरे चैनल पे जा सकते हैं इस लेसन में इतना ही अगले लेसन में इंशाला हम कुछ मजीद सीखेंगे थैंक यूफर वाचिंग ओके अलाहाफिज